हेलो गाईज, वेलकम टो माई चैनल, आई होप सभी अच्छे होंगे, फ्रेंड्स वीडियो में बने रहें, वीडियो बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाली है, और उमिद करती हूँ कि आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी, पसंद आए तो छोटा सा एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आज की वीडियो में मैंने जो बुलन क्लोस होते हैं, गरम कपड़े, स्वेटर, जर्शी, सूट वगारा जो भी होते हैं, उन पर बहुत गंदार रोहा आ जाता है, उसको हटाने का एक छोटा छोटा टिप्स या और तरीके दिखाए हैं, और कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करें कि वो कम ही जगे में आ जाएं, यही तरीका मैंने इस वीडियो में दिखाया है, आई हूप की यह तरीका आपको जरूर पसंद आएगा, तो प्लीज प्लीज एक बार वीडियो में बने रहें, और वीडियो को पू कर सो ही जाते हैं, और कैई वारतों सोते भी नहीं हैं, कुछ टाइम के लिए पहनते हैं, और आप देखते हैं कि हमारे स्वेटर सूट जो भी होते हैं, सब में हलका सा रोओं आ जाता है, किसी किसी कपड़े में तो बहुत ही ज़्यादा आ जाता है, किसी किसी में कम आता है जिस कपड़े को पहन कर सो जाते हैं उसमें तो ज़्यादा ही आता है तो फ्रेंट्स आप देख रहे हैं यहाँ पर मैंने कुछ वुलन कलोज सी रिये हैं जिनमें काफी रोवा आ गया है तो आज मैं इसको हटाने के एक सिंपल से तरीके दिखाऊंगी आई होप की वीडियो पसंद आएगी तो फ्रेंट्स जहां पर रोवा है पहले उस कपड़े को अच्छे से फैला लेंगे और यहां पर मैंने दिये हैं यह रेजर और एक लिया है इसक्रबर यह रेजर हर घर में मिल ही जाते हैं हर गर में अविलेवल होते हैं तो फ्रेंट्स यहां पर मैंने यह रेजर लिया है एक और इस तरीके से हलके हाथ से रेजर को चलाते रहेंगे तो आप देखेंगे कुछी टाइम में रोवा हटकर और इस पर चिपक गया है तो बहुत ही अच्छा तरीका है आप कोई भी पुराना रेजर ले लीजिए और इस तरीके से हलके हाथ से उसको घिसते रहें आप देखेंगे कि रोवा सारा चिपक कर आ जाएगा रोवे को बाद में हटा दीजिए तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैंने ये दूसरे तरीके का सिंपल वाला ब्लेड लगाने वाला रेजर लिया है और इस रेजर को हलके हाथों से इस तरीके से एक साइड को करते रहेंगे आप देखेंगे कुछी देर में सारा रोवा एक तरपो इखटा हो जाएगा और हमारा जो भी स्वेटर, सूट, सौल वगारा होगा उसका रोवा बिलकुल साफ हो जाएगा फ्रेंड्स आप देख सकते हैं थोड़ी ही देर में पूरी बाजू को मैंने इस तरीके से साफ कर लिया है इस रेजर से तो फ्रेंड्स अगली टिप्स मैं दिखाऊंगी कि जो घर में हमारे इसक्रेबर इस्तेमाल होते हैं बरतल साफ करने के लिए तो आज उसी का इस्तेमाल हम ये लेड़ हटाने के लिए करते हैं जो कपड़ों में लेड़ आ जाती है बहुत गंदी लगती है तो यहाँ पर मैंने बिना यूज किये एक नया इसक्रेबर ले लिया है और इसक्रेबर को इस तरीके से रगड़ता रहेंगे तो फ्रेंड्स ये रेजर से भी जल्दी अच्छा काम करता है तो आप देख सकते हैं कोई भी रुआ बिल्कुल भी नहीं वचा है बिल्कुल प्लैन हो गया है मेरा ये वाला सूट तो आज मैं यही करने जा रही थी मुझे लगा कि ये टिप्स आप लोगों को पसंद आएगी तो आपके साथ भी सेयर करूँ तो फ्रेंट्स आप चाहें तो यहाँ पर इसकरवर से या रेजर से रुआ को आराम से हटा सकते हैं तो यहाँ पर मैंने पूरे सूट को साफ कर लिया है दोनों बाजू कुर्ते की मेरे साफ हो गई है अभी चेस्ट वगरा से भी हटा लिया है क्योंकि कुछ जगह पर ही ज बढ़ जाता है तो फ्रेंट्स इस तरीके से आप भी अपने कपड़ों से रुआ हटा सकते हैं और बताईएगा कि यह टिप्स आपको कैसी लगी इन टिप्सों में से कौनसी टिप्स आपको सबसे जादा पसंद आरी तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं मेरे सूट को मैंने बिल्कुल प्लैन कर लिया है रेजर और इसकरवर के इस्तेमाल से आई होब कि यह आईडिया आपको पसंद आ रहे होंगे तो फ्रेंट्स आप भी अपने पुराने कपड़े के रोई हटा कर उसको बिल्कुल नया जैसा कर सकते हैं क्योंकि रोई वाला कपड़ा पहनने में बहुत गंदा लगता है तो फ्रेंट्स ये एक स्वेटर है मेरे पास जो काफी पुराना है और इस पर नए पर ही काफी लिड आगे थी काफी रोई आगे थे जो बहुत ही गंदे लगते हैं और पहनने का भी बिल्कुल भी मन नहीं हो रहा है तो फ्रेंट्स एक बार में फ एक हाथ में लगा हुआ है रेजर इससे साफ करूँ आप देख सकते हैं एक साइड को हो गया है सारा रोवाँ और बलेक पर रोवा हो जाता है वाइट वाइट जो बहुती गंदा लगता है उसका रोवाँ बल्कुल बाजू हो गया है साफ अभी दूसरी तरफ से मैं इस करव कोई भी यहां पर पैसा नहीं लगता है तो आप लोग छोटा सा लाइक कर दीजेगा और वीडियो अच्छी लग रही हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजेगा जिससे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके उसके लिए बेल आइकन को अल पर पैस भी कर लीज सौल सूट जो भी होते हैं बिना खराब हुए बिलकुल साफ हो जाते हैं आई हो कि यह आइडिया आपको जरूर पसंद आ रहे होंगे आप देख रहे हैं न मैं बिलकुल आराम आराम से इस रेजर को चला रही हूं और जिस साइड आपको चलाना अच्छा लगे उस साइड से फोल्ड करना नहीं जानते हैं तो उसके लिए भी वीडियो को आप पूरा बिना स्किप किये देखते रहिएगा तो इस तरीके का कोई भी कपड़ा हो तो इस तरीके से आप पहले एक साइड से उसको फोल्ड करिएगा और उसकी बाजू को बाहर की साइड मोड दीजेग तो पहले जहां गर्दन की जगह से मोड़ेंगे वहाँ पर हात रख लीजेगा जिससे की वो खुलेना और उसकी बाजू को इस तरीके से फोल्ड करते हुए दोरों तरफ इस साइड अंदर लगा दें और आप देखेंगे बहुत ही छोटी सी तया और बहुत ही अच्छी कम जगह में आने वाली सूट की तह बनकर हो गई है तयार सेम उसी तरीके से अभी स्वेटर को भी फोल्ड करते हैं तो फ्रेंट्स इस तरीके से आप फोल्ड करकर रखेंगे आप देखेंगे कि थोड़े से बीच में बहुत सारे कपड़े आ जाते हैं तो सेम उस तरीके से प यह आइडियाज आपको जुरूर पसंद आए होंगे देख सकते हैं कितना सुन्दर लग रहा है तह बनाने के बाद सारे कपने कितने सुन्दर दिख रहे हैं ना आई होप की वीडियो आपको पनाई होगी पसंद आई हो तो छोटा सा लाइक कर देना और आप भी इन टिफ्स को फॉलो करके अपना टाइम बचा सकते हैं तो एक छोटा सा लाइक बनता है थैंक्स फॉर बाचिंग बाइबाए टेक केर